आप देख रहे हैं एकजाम टोड़, सिक्षक अभ्यरती का पांच प्रस्न जो सबसे ज़्यादा परभावित कर रहा है, और ये पांच प्रस्न यदि आप नहीं जानते हैं, तो जरूर जान ले, ये सभी सिक्षक अभ्यरती के लिए है, पहला प्रस्न ये, कि आएस्टेट को आवेधन करने का मौका मिलेगा, D8, BL8 वाले आप एपेरिंग हैं, उनको मौका मिलेगा, दूसरा सब्जेक्ट कम्बिनेशन को लेकर, अभी भी गलत करते हैं, तो समस्या होगा, तीसरा भासा को लेकर, यदि आप कोई समस्या करते हैं, तो भी समस्या होगा, चौथा ये है कि time को कैसे manage करें पाचवा ये है set practice कैसे करें छठा ये है यदि आप 6-8 भर रहे हैं या 9-10 भर रहे हैं इसमें subject combination में क्या अंतर है और 1-7-2 degree वाले का जो समस्या है उस पर भी चर्चा करेंगे जो attempt को लेकर 3 attempt कैसे count करेंगे यानि कि 7-10 प्रशन जो आप मेरे पास भेजेते उन सभी प्रशन को एक एक करक्षे नभीन सर से चर्चा करेंगे ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है लेकिन आपके जीवन के लिए बहुत जरूरी है दोबुंद जिंद्गी के लिए बोला जाता है तो यहीं वीडियो आपके जीवन के लिए सर अपका स्वागत है एक जाम जो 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 बहुत बहुत धन्यवाद पहला परसन एटेम्ट को लेकर है बहरती कितना भी वीडियो बना लीजिए एटेम्ट कैसे काउंट होगा इस पर करेंगे दूसरा है एस्टेट का मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा डियेट बियलेट को मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा सबसे पहले एस्टेट से सुरुवात करते हैं एस्टेट और डियेट बियलेट को क्या हो सकता है एस्टेट वालों के साथ तो पूरी तरीके से नाइंसाफी हुई है आप जब दिसंबर में फॉर्म भरवा लिये और पहले से ही आपका था कि मार्च में एकजाम हम ले लेंगे तो फिर अगस्त वाले एकजाम को टियारी को आप मार्च में लेके चले आए और ये बच्चे देखते रह गए कहने का ये मतलब है कि निश्च में पता ने कितनी वेकंसी आएगी और उसके बाद टियारी फाइप आएगी कि ने आएगी बड़ा सा कन्फूजन वाली स्थिति है इसले कर हम कहना चाहते है कि एस्टेट वाले बच्चों को तो मौका मिलना ही चाहिए था सीटेट का जहां तक सवाल है आप देखे होंगे पेपर में कि 15-17 तक में रिजल्ट आ जाेगा तो 23 तारिक लास्ट डेट अगर 15-17 तक में आ जाएगा इन बच्चों को मोका मिल जाना है बच जाता है उधर आपका डेलेट यह पेरिंग वाले चाहतर उनके साथ भी उनके साब से गलत हुँ रहा है क्योंकि 40,000 लग भग डाइट में बच्चे पर रहे हैं अलग लग डाइट में तो उनको भी अब लग रहा है कि पताने हम पूरी तरीके से इस वेकेंसी से बंचित हो जाएंगे रहा जाएंगे तो कहीं न कहीं जो गौर्मेंट की बोडी है जो ये निर्धारित करती है इन इसको फाइनल कर देंगे इतने बच्चे इग्नोर भी हो रहे हैं कोई बात नहीं हमको भोट मिल जाएगा ये क्योंने आप समझ रहे हैं सारे तीन लाख अभियरती खाली एस्टेट वाले हैं सारे तीन लाख अभियरती है आपको तो एलेक्शन के दिश्टी कौन से इदाई होता लेकिन ये बच्चे बहुत परिसान है हम हाथ जोर करके बिंती करते हैं सिक्छाविवाग से कि अभी भी कुछ नहीं हुआ है इन लोगों को मुका दिया जाए आयू वाले विद्यारती भी कमेंट कर रहे थे ये बरा हुआ सवाल है ये इस पर भी चर्चा करे जहां तक सबसे ज़्यादा जो कोश्चन होता है सोसल साइंस शिक्स टुएट नाइन टेंथ के संदर्म में नाइन टेंथ की बाते हम बोलें तो बहुत बच्चों को अभी भी लगता है कि अगर हमारा ओनर्स पेपर एकोनुमिक्स है तो एकोनुमिक्स रखना जरूरी है उ सब्जेक्ट का चयन आपके विशिस अधिकार या छितरा अधिकार में आता है हिस्ट्री पॉलिटी एकोनुमी जोग्राफी नाइन टेंथ में इस चार में से कोई भी दो पेपर रखना है जिसमें एक इतिहास या भुगोल जरूर होना चाहिए तो अगर आपका एकोनुमि इस नहीं है जोगरफी पॉलिटिकल साइंस रख सकते हैं हिस्ट्री के बाद जोगरफी भी रख सकते हैं हर तरह का कम्बिनेशन रख सकते हैं इसलिए ये ना देखें कि अगर पॉलिटी हमारे कम्बिनेशन में नहीं है तो हम पॉलिटी नहीं रख सकते हैं 100% आप अपने ह परचे confusion में है कि सर मेरा psychology owners है sociology subsidy है एक political science बनता है psychology social science home science बनता है तो यहां आप समझ लिजे कि history quality economy geography home science philosophy psychology इसके अलाबा अन भी कई सारे उसमें पेपर है commerce वोगरे भी है commerce में economics के साथ भी combination बना सकते हैं तो वहां पर क्या देखा गया एक 628 में अगर जितने भी पेपर दिये हुए हैं उसमें कोई दो subject का combination आपका बन रहा है तो निश्चित रूप से 628 में आप फर्म भर सकते हैं लेकिन आप subject हम कौन सा रखेंगे तो subject कोई जरूरी नहीं है कि उसमें जो paper आपका है तो वही रखना जरूरी है आप history, quality, economy, geography जो 9, 10 वालों को इस्थिती है आपके लिए भी लागू होता है history, quality, economy, geography में से दो paper का आप combination बनाईए एक इतियास या भूगोल जरूर रखें history, quality भी रख सकते हैं geography, quality रख सकते हैं history, geography रख सकते हैं मतलब आप कोई साभी दो paper रखने के लिए सोतंत्र हैं, तीसरा आता है language को ले करके, मान लिजए कि TRE1 का अलग इस्थिती था TRE1 के टाइम में language रखने वाली बातों पर यह होता था कि तीनों साल language पर रहा हुआ होना चाहिए लेकिन उसके बाद क्या कर दिया नियम चेंज करके, आपका honors अत्वा सबसीडी में अगर language पेपर है काने का मतलब है, जैसे history है, quality है, English है, geography है, quality है, Hindi है, मतलब एक भी language पेपर honors अत्वा सबसीडी में, उसके बाहर नहीं, honors अत्वा सबसीडी में language पेपर है, तो language को हम मुख पेपर के रूप में लेकर के आगे बर सकते हैं, तनिक भी इसमें confusion नहीं है सर, अब confusion है, attempt को लेकर, कुछ भी समझा लीजिए, कुछ भी बता लीजिए, attempt पर बहुत बड़ा tension हो रहा है आप बैर जी को, कैसे इसको count किया जाएगा, 1, 2, 5, 6, 2, 8, 9, 10, 11, 12, सब, और एक समस्या इसमें है, जो बच्चे पहले दे दिये हैं, beard है, और 1, 2, 5 दिये हैं, सुच रहे हैं, मेरा count हो जाएगा, एक attempt या उसको नहीं, उसको तो अतूल सर बोलेते हैं, नहीं, उसमें आपकी गलती नहीं थी, TRE1 में जो आपने B8 था, 1, 2, 5 दिया, उसमें आपकी गलती नहीं थी, और उस attempt से कोई मतलब नहीं है, और attempt के मामले में, इधर paper में कुछ-क पूचनी हो जाया था, वो confused कर दिया इस student को, जो हम असपष्टया बता देना चाहते हैं कि सब के लिए 3, 3 attempt count होगा, 1, 2, 5 के लिए 3 attempt, 6, 8 के लिए 3 attempt, 9, 10 के लिए 3 attempt, 11, 12 के लिए 3 attempt, और कुछ बच्चे ये आप से पूचने आते हैं, या हम से पूचने आते हैं, कि sir मेरा 3 attempt है, हमको exam में बैठना चाहिए कि नहीं, sir मेरा दूसरा attempt है, तयारी बहुत अच्छा नहीं है, क्या हमको बैठना चाहिए कि नहीं exam में, उनके लिए हम कह देना चाहते हैं, वैसे तो अगर इमांदारी पुरवक देखा जाए, attempt रहना ही नहीं चाहिए, होना ही नहीं चाह attempt का क्या मतलब है, और सब परियोग बिहार में ही, बिहार से बाहर कहीं तो इस तरह की बैवस्ताई नहीं है, कि 3 attempt, तो जो अभी अंदर अंदर बातें चल रही है, 3 attempt तो 5 attempt में बदलने की maximum संभावना है, लेकिन जब तक finally सरकार इसको confirm नहीं कर देती है, तो 3 attempt मान करके चलन है, अब सबाल उठता है कि जिनका 3 attempt है या 2 attempt है, क्या इस exam में बचना चाहिए कि नहीं, तो मेरा कहना है कि खाली form भर देंगे, तो उससे attempt count नहीं हो जाएगा, आप exam जब तक बचते नहीं है, exam देते नहीं है, तब तक attempt count नहीं होगा, इसलिए exam तक देख लें अपना कि हमा नहीं, तो last moment में देखिएगा, तयारी हमारा एकदम ठीक नहीं है, तो skip भी कर सकते हैं, क्योंकि TRE4 अगस्त में होना है, लेकिन ये भी ध्यान रखना है, खास करके TGT PGT teacher को, कि estate में सारे 3 लाख बच्चे इस बार बंचित हो रहे हैं, जो कि अगली बार TRE4 में सामिल एक समस्या ये आहा रहा है, अब भ्यरती में एक साथ दो डिग्री को लेकर, कोई भी ध्यारती दो डिग्री लिया है, एक साथ है, एक correspondence है, एक regular course है, उसके साथ क्या है, देखिए, अगर UGC के guideline पर आप धियान देंगे, आप Google में सर्च कीजिए, कि dual degree के बारे में UGC guideline क्य कहती है, तो आपका निकल भी जाएगा, तो UGC guideline जारी की है, कि अगर एक regular course है आपका, दूसरा correspondence course है, अगर university अलग-लग है, तो आपको दिक्कत नहीं है, आप UGC के guideline आप download करके देख सकता है, इसाधिया हुआ है, दो भी regular course आप कर सकते हैं, ये भी लिखा हुआ है, लेकिन परिश्थिती क्या है, कि एक evening shift हो, और एक day shift हो, मतलब shift overlap नहीं करना चाहिए, ये UGC के guideline में है, तो कोई student मान लिजे graduation करते हैं, और उसी session में DL ed करते हैं, तो UGC के guideline के अनुसार problem नहीं है, कोई student post-graduation करते हैं, उसी session में आप B.Ed करते हैं, तो B.Ed आपका regular है, post-graduation correspondence है, इ दिक्कत नहीं है, ये हम नहीं कर रहे हैं, UGC के guideline में साप-साप दिया हुआ है, और आप भी चाहिए, तो download करके, उसको अपना telegram channel या link में आप दे दें, बच्चे वहाँ से download कर लेंगे, इसमें तनिक भी confusion नहीं है, सर, एक समस्या ये है, बच्चे कह रहा है, जिस तरीका से आप भी press conference देखे होएगा, अतुल सर बोले, कि हम ये vacancy जो दिया जा रहा है, या केके पाठक सर, तो ये समझ चाहिए, पूरक वाला जो नहीं गया, उसी के कारण से समझ ये दे दिया जा रहा है, ताकि आप एक ब अगस्त में, जबकि ये vacancy अभी 2024 माई गया है, तो हमको लगता है कि सिक्षा विभाग का कहीं न कहीं, या BPSC का उस पर ध्यान नहीं गया है, लेकिन ये कताई, ये सही नहीं है, और हमको लगता है कि अभी जिस तरीके से सरकार लगतार उलजी है, दूसरे समस्याओं में, इन बातों को लेकर छात्रों को कितनी परिशानी हो रही है, थोरा सा भी विभाग इसको सिरियसली नहीं ले रही है, इसलिए ऐसे तमाम छात्र BPSC और सिक्षा विभाग, विप्यस्याओं में नहीं है, अगर आप जाते हैं सचिवाले सिक्षा विभाग में, तो में भी कि वहाँ जो निती निर्धारक सिक्षा विभाग में बैठे हुए हैं, जो इस तरह की बनाते हैं, रूल रेगुलेशन, उनके ध्यान में जाएगी तो हमको लगता है तुरत इस बात को अमल किया जाएगा, इस तरह की चूक नहीं होनी चाहिए विभाग से. इस फोकस करेंगे, जिनका और नीचे है, उच पर थोड़ा सा कम फोकस करेंगे, किस तरीका से करेंगे? इसके अलाबा आप देखेंगे, प्रैक्टिस का एक अपना अलग महत सब दिन से रहा है, तो कई बार क्या होता है, कि आप देखेंगे, कि लगतार चातर से जब आप बात करेंगे, तो चातर बताएंगे, कि अमुक पोस्चन जानते हुए, पताने एक्जामनेशन हॉल में क कई स्टूडेंट को फोबिया टाइप का हो जाता है, जानते हुए कोस्चन एक्जामनेशन हॉल में गलत करने लगते हैं, तो यह इन समस्याओं को दूर तभी क्या जा सकता है, जब आप भीर में घुस करके अधिक सधिक प्रैक्टिस करेंगे, एक एक्जामनेशन का माहॉ जा रहे हैं, मौर्निंग में 7 से 9, तो अगर जो एकदम फ्री आप कॉस्ट टेस्ट है, तो काली घाट या कदम घाट पर जो भी चात्र चाहें, तो परतेक रवीवार को अभी वहाँ पर हमारा टेस्ट होगा, तो वहाँ आ करके फ्री आप कॉस्ट टेस्ट में भाग ले सक का हम कोस्टन भी 10 वजे के बाद उपलब्द करा देंगे, उस कोस्टन को डाउनलोड करके घर पर भी आप प्रैक्टिस कर लेंगे, और मंडे को जब हम रिजल्ट पब्लिस करेंगे, तो उस रिजल्ट में अपना रेंक आप सुनिश्चित कर सकते हैं, देख सकते हैं कि हमा में कमेंट कीजिएगा, फिर से उस पर किसी नेक्स्ट इंटर्व्यू में चर्चा करूँगा, जैहिंद!